अस्सलाम वालेकुम my beautiful YouTube family. आज हम बनाने वाले हैं चिकन चीज़ी स्माइली फेस। और अपने आलू के स्माइली फेस तो बहुत बार खाए होंगे, लेकिन इस दफ़ा आप चिकन चीज़ी स्माइली फेस बनाइए और बहुत यम्मी डिलीशियस ये हमारे चिकन चीज़ी स्माइली फेस बन के रेडी होते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, लेकिन मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल Ruby's bakes को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आइए हम देख लेते हैं चिकन चीज़ी स्माइली फेस बनाने के लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले हम लेंगे सॉस पैन और सॉस पैन में हम डाल देंगे तकरीबन टू टेबल स्पून घी। तो मैं ये घी के साथ में बना रही हूँ, आप चाहें तो बटर का भी इसमें यूज़ कर सकते हो, लेकिन घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसमें हमने टू टेबल स्पून घी ऐड कर दिया। घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्ची। मैंने ये एक शिमला मिर्ची ली है और जिसको हमने चॉपर में डाल के चॉप किया है। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और तकरीबन हम 10 से 15 सेकंड बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे शिमला मिर्च को। उसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर। तो मैंने यहाँ पर ये आधा कप गाजर ली, इसको भी हमने रफली चॉप किया है, एकदम से बारीक चॉप किया है। गाजर के बाद अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं हरी मिर्च। मैंने ये तीन हरी मिर्ची ली थी और एकदम बारीक कट किया है हरी मिर्च को भी। तो इस तरह से हमने इसमें तीनों ही इंग्रेडिएंट डाल दिए, अच्छे से फ्राई कर लेंगे तीनों ही इंग्रेडिएंट को। गाजर डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे तकरीबन 10 से 15 सेकंड, या फिर जब तक फ्राई करेंगे जब तक हमारी गाजर सेमी क्रंची फॉर्म में नहीं आ जाती है। तो इस तरह से हमने 10 सेकंड बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया तीनों ही इंग्रेडिएंट को। अब इस बीच हम डाल देंगे इसमें आलू। 300 ग्राम आलू को मैंने बॉईल किया है और आलू को बॉईल करने के बाद हमने मैश कर लिया है आलू को। अब आलू को डाल के तकरीबन आधा मिनट हम भून लेंगे आ, सारी ही वेजिटेबल के साथ और आलू के साथ। तो इस तरह से अगर आप आलू को बहुत अच्छे से भूनते हो तो आलू का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसमें हमने वेजिटेबल भी यूज़ किए तो वेजिटेबल का भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आलू में अभी हमने नमक ऐड नहीं किया है तो इस बीच हम नमक भी ऐड कर देंगे हाफ़ टेबल स्पून, या फिर नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से भी इसमें ऐड कर सकते हो। और नमक के बाद हम डाल देंगे इसमें वन टेबल स्पून काली मिर्चों का पाउडर। अभी ये chicken की स्माइली फेस बना रहे तो इसमें chicken डालना तो बनता है। मैंने यहाँ पे 300 ग्राम chicken को बॉईल किया है और ग्राइंडिंग जार में डाल के इस तरह से हमने ग्राइंड कर लिया है chicken को। आप चाहे तो श्रेड करके भी chicken को इसमें ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से हम chicken भी डाल देंगे और इसमें हमने सारी ही वेजिटेबल डाल दी है। वेजिटेबल डाल के सारे इंग्रेडिएंट को बहुत अच्छे से अभी हम मिक्स कर देंगे और तकरीबन हम बहुत अच्छे से भून लेंगे सारे ही इंग्रेडिएंट को।
तो इस तरह से अगर आप सारे इंग्रेडिएंट को भूनते हो तो इसमें किसी भी तरीके की स्मेल वगैरह नहीं आती है, इसमें से chicken की या फिर आलू वगैरह की, और बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो इस तरह से घी के साथ में हमने सारी ही इंग्रेडिएंट को अच्छे से भून लिया है। अब इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बोल में। अब ये chicken Cheesy Smiley Face है तो इसमें cheese डालना तो बनता है। अब इसमें हम cheese डाल देंगे, तकरीबन एक कप हम इसमें cheese ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल cheese का यूज़ किया है, आप चाहें तो मोज़रेला cheese का भी इसमें यूज़ कर सकते हो। और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हरा धनिया, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इस तरह से सारे इंग्रेडिएंट डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलते हैं अभी हम स्माइली फेस बनाना शुरू करते हैं। स्माइली फेस बनाने के लिए हम यहाँ पे मैदा या फिर कॉर्नफ्लावर का यूज़ नहीं करेंगे। आपने देखा होगा नॉर्मल हम आलू के स्माइली फेस बनाते हैं तो उसमें कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा का यूज़ होता है इसको बनाने के लिए, स्माइली फेस बनाने के लिए। हम यहाँ पे स्पैचुला की मदद से अच्छे से इसे फैला देंगे। और अब मेरे पास में ये कटर है, कटर की मदद से हम स्माइली फेस बनाएंगे, लेकिन अगर आपके पास में कटर नहीं है तो आप ढक्कन की मदद से भी स्माइली फेस बना के रेडी कर सकते हो। अब हम लेंगे पेन और पेन की मदद से इस तरह से हम होल्ड कर लेंगे। आप चाहे तो स्ट्रॉ वगैरह का यूज़ करना चाहते हो तो उसका भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से हमारे ये दो होल हो गए। अब हमें एक चम्मच लेना होगा और इस तरह से हम क्यूट सी स्माइल बना लेंगे। तो हमारा ये स्माइली फेस बन के रेडी हो गया। अभी सारे स्माइली फेस को बना के इस तरह से हम एक प्लेट में रख लेंगे। तो क्यूट से हमारे स्माइली फेस तो बन के रेडी हो गए और बनाना भी इसे बहुत इंटरेस्टिंग है। तो अब चलते हैं हम स्माइली फेस को कोट करने की भी तैयारी कर लेते हैं। कोटिंग के लिए हमें चाहिए होंगे यहाँ पर दो अंडे। दो अंडे लेंगे और अंडों को बहुत अच्छे से फेंट लेंगे। आपको इसमें कोई भी इंग्रेडिएंट डालने की ज़रूरत नहीं, जैसे कि नमक या फिर मिर्ची वगैरह हम इसमें ऐड करते हैं तो इसमें कोई भी इंग्रेडिएंट डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम अच्छे से फेंट लेंगे अंडे को। और अंडे के बाद हमें चाहिए होगा कोटिंग के लिए ब्रेड क्रम्स। तो अब हम स्माइली फेस लेंगे। सबसे पहले अंडे में हम अंडे से कोट कर लेंगे स्माइली फेस को, उसके बाद हम डाल देंगे ब्रेड क्रम्स में। इस पॉइंट पे हमें यहाँ पे दूसरा हाथ का यूज़ करना है ब्रेड क्रम्स के लिए। ब्रेड क्रम्स में जब आप कोट कर रहे हो स्माइली फेस को तो स्माइल को हल्का सा इस तरह से फिंगर की मदद से आप प्रेस कर दें, इसकी स्माइल ख़राब नहीं होती है। तो इस तरह से हम कोट करते जाएंगे और साइड में रखते जाएंगे स्माइली फेस को। तो सबसे पहले अंडे की कोटिंग और उसके बाद हमने यहाँ पे लिया ब्रेड क्रम्स। हमने दो ही इंग्रेडिएंट से कोट किए स्माइली फेस। आप चाहे तो इसमें कॉर्नफ्लावर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर का यूज़ नहीं किया है। तो इस तरह से हमारी स्माइली फेस अच्छे से हमें हमने कोट कर लिया। आप चाहें तो स्माइली फेस को स्टोर करके भी रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होते। और आप इफ्तार के टाइम पे निकाल के फिर आप इसे फ्राई कर सकते हो। तो इस तरह से हमारे स्माइली फेस अच्छे से यहाँ पे कोट हो गए। अब चलते हैं हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं।
ऑयल हमने पहले से ही गर्म करने रख दिया था। जैसे ही आपका ऑयल हॉट गर्म हो जाए तो फ्लेम को मीडियम टू हाई कर दें, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में इन्हें फ्राई करेंगे तो इसका कलर चेंज हो जाता है। तो फ्लेम को हम मीडियम टू हाई करके और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक एक करके स्माइली फेस लेते जाएंगे और ऑयल में ही ड्रॉप करते जाएंगे। तो हम इसमें इतने ही स्माइली फेस डालेंगे जितने हमारे ऑयल में बहुत अच्छे से अरेंज हो जाए। स्माइली फेस की साइड को अभी हम चेंज कर देंगे। तकरीबन हमने 10 से 15 सेकंड बहुत अच्छे से फ्राई किया है। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं। और दूसरी साइड से चेंज करके भी हम 10 से 15 सेकंड बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो सारी ही चिकन चीज़ी स्माइली फेस हमारे रेडी हो गए। अभी हम निकाल लेंगे। चिकन चीज़ी स्माइली फेस की यहाँ पे देख सकते हो स्माइल भी ख़राब नहीं हुई है। जब हमने इन्हें फ्राई किया है तो बिल्कुल परफेक्ट है इसकी स्माइल वगैरह भी। अभी इसे हम सर्व करेंगे तो हमने यहाँ पे लिए मेयोनीज़, मेयोनीज़ साथ में हम इसे सर्व करेंगे। और यहाँ पे देख सकते हो हमारे चिकन चीज़ी स्माइली फेस बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हो गए। ये ऊपर से इतनी क्रिस्पी होते हैं और अंदर से बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं। तो आप इसे केचप के साथ या फिर मेयोनीज़ हरी चटनी के साथ में भी आप इसे इंजॉय कर सकते हो। बहुत यम्मी डिलीशियस ये रेसिपी बनके तैयार होती है और एकदम न्यू रेसिपी है चिकन चीज़ी स्माइली फेस। आप इन्हें एक दफ़ा ज़रूर से ट्राई करें और आप जब इसे ट्राई कर रहे हैं तो अपना मेरे साथ में फ़ीडबैक ज़रूर से शेयर करें आपके चिकन चीज़ी स्माइली फेस कैसे बन के तैयार हुए। तो इस तरह से हमारे चिकन चीज़ी स्माइली फेस तो बन के रेडी हो गए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को बेहद पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और फैमिली फ्रेंड के साथ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। आप मुझे कमेंट करते हैं तो मैं आपके सारे कमेंट पढ़ती हूँ और आपके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो अपना मेरे साथ में फ़ीडबैक ज़रूर से शेयर करें। Thank you for watching my video.